स्लाम अलेकुम दोस्तों मैं एकबाल अहमद एसमेस किचन गार्डिन में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं बताऊंगे कि फटिलाजर का इस्तेमाल कैसे करें इंडोर प्लांट्स में दोस्तों यह डीएपी है जो ब्राउन कलर की है इसमें ब्लैक कलर भी आता है और यह है एनपी के जो रेट कलर की है और इसमें ग्रीन कलर भी आता है दोस्तों DAP का इस्तमाल आप मार्च से दिसम्बर तक कर सकते हैं और NPK का इस्तमाल अप्रिल से नवंबर तक कर सकते हैं दोस्तों DAP को अगर छोटा पौट है तो 5-7 दाने डालें जैसे लिए है और NPK 3-4 दाने और थोड़ा बड़ा पौट है जैसे यह तो 8-10 दाने DAP और 5-7 दाने NPK उससे अगर बड़ा थोड़ा पौट है जैसे कि यह है तो इसमें 10-15 दाने DAP डालें और NPK साथ-8 दाने डालें अगर पौट कुछ और बड़ा है जैसे यह पौट है तो इसमें आप एक चमच DAP डाल सकते हैं और अजह चमच NPK डाल सकते हैं DAP के फायदे बताओंगा दोस्तों DAP से पौदा की जड़े मद्बूत होती है पौदा ग्रो करता है तना उसका मद्बूत होता है और NPK से NPK फलावरिंग करने में मददगार होता है दोस्तों और ग्रीन रहते हैं पौदे जैसे कि यह देख सकते हैं आप 15-20 दिन पर डाल सकते हैं NPK और DAP का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों यह देख सकते हैं आप सारे पौदे इन सब में DAP और NPK का इस्तेमाल हुआ है जो हरे भरे हैं देख सकते हैं सब पौदों को अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो सेयर करें लाइक करें और सबस्क्राइब करें दोस्तों अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ फिर हाजिर होंगे खुदा हाफिस